देखेंगे हम कि टेंडर को कैसे सर्च करेंगे। सबसे पहले मेरे पास एक टेंडर आईडी है, मैं डायरेक्ट यहाँ पे टेंडर आईडी सर्च करता हूँ। आप, आपके पास भी अगर यूनिक टेंडर आईडी हो, टेंडर का रेफरेंस नंबर हो, यहाँ पे डाल के आप सर्च कर सकते हैं, या टाइटल हो अगर वर्क का, वो भी डाल के आप सर्च कर सकते हैं। आप ये देखिए यहाँ पे एक टेंडर है, construction of layout platform for Prayagraj का है ये। इसके बारे में मैंने थोड़ी सी स्टडी की हुई है, इसलिए मैं इसके डिटेल में बता रहा हूँ। आप प्रोसेस यही फॉलो करेंगे किसी भी टेंडर में, क्योंकि अगर मैं यहाँ पे ओपन करके उसकी स्टडी करने लगूँ तो ये टाइम कंज्यूमिंग होगा। तो थोड़ा बेसिक स्टडी मैंने इसके डॉक्यूमेंट्स वगैरह की की हुई है। मैं आपको बताऊँगा कि टेंडर्स के डॉक्यूमेंट्स चेक कैसे करते हैं, एलिजिबिलिटी कैसे पता चलेगी कि आप इस टेंडर के लिए एलिजिबल हैं कि नहीं है, आप इस टेंडर में पार्टिसिपेट कर सकते हैं कि नहीं कर सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए, लॉगिन करने की, रजिस्ट्रेशन करने की वेबसाइट पे कोई भी अभी फिलहाल ज़रूरत नहीं है। आप पहले तो ये चेक करेंगे कि ये मेरे काम का टेंडर है या नहीं है। तो उसके लिए क्या करेंगे, हम सीधा वेबसाइट पे गए, मैंने कोई रजिस्ट्रेशन वगैरह नहीं किया, कुछ लॉगिन नहीं किया, सीधा होम पेज पे हमने अपने डिटेल डाले। टेंडर का डिटेल हमें यहाँ पे दिखाई दे रहा है। आप देखेंगे टेंडर की बेसिक इन्फॉर्मेशन यहाँ पे दी हुई है। कुछ यहाँ से सारी चीज़ें क्लियर नहीं होती, लेकिन कुछ बेसिक इन्फॉर्मेशन क्लियर हो जाती है कि इसमें पेमेंट कितना लगेगा, फीस कितना है, सिक्योरिटी मनी क्या जमा करनी है, टेंडर कब तक के लिए है। एक चीज़ यहाँ से आपको गौर करना है, जो भी टेंडर अगर आप ओपन कर रहे हैं तो उसमें पहले ये चेक कीजिए कि ये टेंडर ओपन यहाँ पे लिखना लिखा है, ओपन टेंडर है, या यहाँ पे लिखा हुआ है लिमिटेड टेंडर है, क्लोज लिमिटेड टेंडर है, क्या लिखा हुआ है। अगर ये लिमिटेड टेंडर है या क्लोज लिमिटेड टेंडर है या सिंगल टेंडर है, तो फिर आपको इसमें काम करने से फायदा नहीं है आगे बढ़ने का, क्योंकि क्लोज या ओपन जो लिमिटेड टेंडर होते हैं उसके लिए वही लोग उसमें पार्टिसिपेट कर सकते हैं, वही लोग उसके लिए एलिजिबल हैं जिनके पास डिपार्टमेंट की तरफ से इन्विटेशन आया होता है। इस पर्टिकुलर ऑर्गेनाइजेशन आपके पास एक इन्विटेशन मेल भेजता है कि आपको इन्वाइट किया गया है, इस टेंडर में पार्टिसिपेट कीजिए। लेकिन अगर ये ओपन टेंडर है तो कोई भी इसमें पार्टिसिपेट कर सकता है, मैं चाहूँ तो मैं कर सकता हूँ, आप चाहें तो आप कर सकते हैं। अब इसमें पार्टिसिपेट करने से पहले मुझे सिर्फ ये चेक करना है कि क्या मैं इसके लिए एलिजिबल हूँ कि नहीं हूँ, क्या मैं अपनी सर्विसेज दे सकता हूँ, मेरे पास वो सारी चीज़ें हैं कि नहीं है। तो मैं कंस्ट्रक्शन में काम करता हूँ, मेरा छोटा मोटा मान लीजिए फर्म है, या मैं एक इंडिविजुअल हूँ, मेरे पास कुछ लोग हैं, मशीनरीज हैं और रिक्वायर्ड डिटेल्स हैं। तो मैं अब चेक करता हूँ कि क्या मैं अपनी सर्विसेज गवर्नमेंट को दे सकता हूँ कि नहीं, इस डिपार्टमेंट को दे सकता हूँ कि नहीं दे सकता हूँ। तो इसका डिटेल इन्फॉर्मेशन देखना हमें ज़रूरी है, तब हमें पता चलेगा कि मेरी एलिजिबिलिटी इस टेंडर में बन रही है कि नहीं बन रही है, कि मैं इसमें अप्लाई कर सकता हूं या नहीं कर सकता हूं, या टेंडर में कैसे अप्लाई करना है, या मैं करने के एलिजिबल हूं कि नहीं हूं, वो ये डिटेल्स हम यहां से चेक करेंगे। हर टेंडर के लिए अलग-अलग एलिजिबिलिटी होता है, तो एक कॉमन कोई भी चीज़ नहीं बताई जा सकती कि अगर आपके पास ये डॉक्यूमेंट है, ये डॉक्यूमेंट है, ये है, तो आप किसी टेंडर में पार्टिसिपेट कर सकते हैं। हर टेंडर में अलग-अलग रिक्वायरमेंट, अलग-अलग काम के हिसाब से डिपार्टमेंट आपसे मांग सकता है। तो वो जो कुछ भी रिक्वायरमेंट होगा वो टेंडर के डॉक्यूमेंट्स में क्लियरली मेंशन्ड होता है कि ये ये चीजें आपके पास होनी चाहिए जब भी आप इस टेंडर में पार्टिसिपेट करें। तो वो चीज हम देखेंगे, उसको देखने के बाद ये क्लियर हो जाएगा कि टेंडर में मेरी एलिजिबिलिटी बन रही है या नहीं बन रही है, मैं इस टेंडर में अप्लाई कर सकता हूं कि नहीं कर सकता हूं, पार्टिसिपेट कर सकता हूं या नहीं कर सकता हूँ। तो इसमें एक चीज़ और इंपॉर्टेंट है, वो चीज़ देखना ये है कि वेबसाइट के ऊपर जैसे ही आप चेक करते हैं तो जैसे ही आप चेक करते हैं तो आपको यहाँ पे दिखाई देगा जो डेट्स हैं वो देखना ज़रूरी है कि ये टेंडर का डेट कब तक का है। अगर मान लीजिए आप कोई टेंडर अभी ओपन किया और उसका लास्ट टाइम हो सकता है आज के ही आधे दस मिनट बचा हो, तो फिर उसमें टाइम देने का मतलब नहीं है, क्योंकि फिर तो आप दस मिनट में कुछ नहीं कर सकते। जैसे ये टेंडर है, इसका बिड सबमिशन ये पब्लिश तो हुआ है दस मार्च को, वेबसाइट पे आ गया है दस मार्च को, और इसका सबमिशन का स्टार्ट जो शुरू होगा, अप्लाई करने की जो टाइमिंग शुरू हुई है अट्ठारह मार्च से है। यानी यहाँ पे टाइम अपने पास अवेलेबल है, अभी अपना आज चौदह तारीख है तो अभी अपने पास टाइम अवेलेबल है। मैं डॉक्यूमेंट्स को डाउनलोड करके पढ़ के सारी चीज़ें प्रिपरेशन कर सकता हूँ, क्या-क्या चीज़ें इसके लिए चाहिए और कब तक मैं कर सकता हूँ। तेईस मार्च तक का टाइम इन्होंने दिया है बिड सबमिशन एंड डेट। तो तेईस मार्च को तीन बजे से पहले पहले मैं इसमें अप्लाई कर लेना चाहिए अगर मुझे करना है तो। मेरे पास सफिशिएंट टाइम है अभी, तो मैं बिल्कुल कर सकता हूँ। तो मैं इस टेंडर की डिटेल्स चेक करूंगा कि क्या ये मेरे काम का टेंडर है या नहीं है। तो चलिए मैं देखता हूँ क्या करना होता है। सबसे पहले ये टेंडर के डॉक्यूमेंट्स आपको यहाँ पे पढ़ने होंगे, इसको डाउनलोड करेंगे, इस पर क्लिक करेंगे इस लिंक पे, तो ये आपसे एक कैप्चा मांगेगा पहले वेरिफिकेशन के लिए। तो जो भी कैप्चा यहाँ पे आ रहा है मैं यहाँ पे एंटर करता हूँ। कैप्चा एंटर करने के बाद से यहाँ पे देखेंगे, जैसे मैंने कैप्चा को एंटर कर दिया है, अब ये यहाँ पे फिर से उसी पेज पे आ जाएगा। तो कई बार ये होता है कि लोग सोचते हैं अरे मैं तो क्लिक कर रहा हूँ, कुछ हो ही नहीं रहा है, डाउनलोड ही नहीं हुआ। तो ये फर्स्ट टाइम में सिर्फ वेरिफिकेशन था। अब आप फिर से उसी लिंक पे क्लिक करेंगे तो ये डाउनलोड हो जाएगा। देखिए मैं यहाँ पे क्लिक किया, ये डॉक्यूमेंट डाउनलोड हो गया। तो ये तो एनआईटी है, पहला डॉक्यूमेंट है। इसके अलावा जो दूसरा हमारे पास क्या क्या डॉक्यूमेंट डिपार्टमेंट ने दिया है, बीओक्यू है, bill of quantity, additional document है और टेंडर डॉक्यूमेंट है। तो ये सारी चीजें हम यहाँ से डाउनलोड करेंगे, डाउनलोड एट जिप पे। इस पे क्लिक करते ही हमारे पास दूसरी फाइल डाउनलोड हो जाएगी। तो यहाँ पे देखिए ये दूसरी फाइल भी हमारे पास डाउनलोड हो गई है। अब हम इसके डिटेल इंफॉर्मेशन चेक करेंगे। तो मैं यहाँ पे एक चीज बता दूं आपको कि डिपार्टमेंट यहाँ पे देखिए ये एनआईटी होता है। एनआईटी का मतलब एक ब्रीफ इंफॉर्मेशन होता है टेंडर में, जैसे कि पूरा डॉक्यूमेंट ना पढ़ना पड़े, एक दो पेज का ब्रीफ इंफॉर्मेशन होता है जिससे कि लोगों को ये बात पता चल जाए कि ये टेंडर किस चीज़ का है। लेकिन यहाँ पे डिपार्टमेंट ने क्या किया हुआ है, एक ही डॉक्यूमेंट एनआईटी में भी दे दिया है और ये जो टेंडर का डॉक्यूमेंट है ये दोनों सेम ही है, ये भी देखिए एनआईटी है। तो हमें दोनों पढ़ने की जरूरत नहीं है, एक डॉक्यूमेंट पढ़ेंगे क्योंकि दोनों सेम डॉक्यूमेंट दो जगह डाल दिया है, एक ही डॉक्यूमेंट को दो जगह डाल दिया हुआ है। तो बार बार एक ही चीज को पढ़ने का मतलब नहीं है। यहाँ पे होना चाहिए था सिर्फ एक पेज का या दो पेज का इंफॉर्मेशन जिसके अंदर बेसिक डिटेल हो ब्रीफ में, और इसके अंदर डिटेल्ड में इंफॉर्मेशन होता है टेंडर का। लेकिन इस यहाँ पे डिपार्टमेंट ने दोनों एक ही दो एक ही फाइल को दो जगह डाल दिया, तो हमारे लिए कोई ऐसा कंसर्न नहीं है। हम इस फाइल को ओपन करेंगे, एक ही बार पढ़ेंगे, उसको बार बार पढ़ने की जरूरत नहीं है। तो मैं उस फाइल को मैंने डाउनलोड किया हुआ है और ये वाली वो फाइल है जो मैंने डाउनलोड किया है और मैं अब इसको ओपन करता हूँ। यहाँ से हमें पता चलेगा कि इस टेंडर के लिए मेरी एलिजिबिलिटी बनती है कि नहीं बनती है, मैं इसमें पार्टिसिपेट कर सकता हूँ कि नहीं कर सकता हूँ, बिडिंग कर सकता हूँ कि नहीं कर सकता हूँ इस टेंडर में। तो देखिए ये वाला डॉक्यूमेंट है जो इस टेंडर के अंदर डिपार्टमेंट ने दिया हुआ है, बेसिक वही इन्फॉर्मेशन है, ये उसका रेफरेंस नंबर है, आप चाहें तो उसके साथ मैच करा लेंगे, वो वेबसाइट के ऊपर दिख रहा है।
और ऊपर डिपार्टमेंट का नाम भी दिख रहा है कि ये कौन सा डिपार्टमेंट है। अब आइए नीचे देखते हैं कि इसके अंदर देखना क्या होता है। वैसे तो देखिए ये 12 पेज का डॉक्यूमेंट है। कई बार जो डॉक्यूमेंट्स आते हैं वो बहुत बड़े-बड़े होते हैं। अगर बड़ा टेंडर है, कोई बहुत हाई वैल्यू टेंडर है, टर्न की टाइप का प्रोजेक्ट है, तो हो सकता है उसमें डॉक्यूमेंट 100 पेज, 200 पेज, 500-500 पेज के डॉक्यूमेंट्स भी आते हैं। तो वो अगर आप बड़ा टेंडर कर रहे हैं तो आप थोड़ा सा टाइम दीजिए, वो सारे डॉक्यूमेंट्स को आप केयरफुली रीड कीजिए, क्योंकि हर एक टर्म्स एंड कंडीशन, सारी रिक्वायरमेंट को आपको पता होनी चाहिए उसमें पार्टिसिपेट करने से पहले। इससे पहले कि हम इतना सारा टाइम लगाएँ और फिर टेंडर आपका रिजेक्ट हो जाए, क्या फ़ायदा हो आपका बिडिंग में आप बिड सब करने के बाद भी आप टेंडर में रिजेक्ट हो जाएँ या कोई चीज़ आपके पास होते हुए भी आपसे मिस हो जाए तो फ़ायदा नहीं होगा। तो इसलिए टेंडर के डॉक्यूमेंट्स को पढ़ना होगा। अभी तो ये देखिए 12 पेज का डॉक्यूमेंट है। मैं आपसे ये एडवाइस करूँगा कि टेंडर के डॉक्यूमेंट्स को पढ़ें प्रॉपर, पूरे डॉक्यूमेंट्स को कम से कम एक बार लाइन बाय लाइन पढ़ लीजिए। हर चीज़ पे एकदम फोकस करने की ज़रूरत नहीं है। मैं आपको बताता हूँ कि अगर फास्ट में क्विकली देखना है तो क्या करना है, किस तरह से फास्ट रीडिंग करेंगे और बेसिक इन्फॉर्मेशन आपको पता चल जाएगी कि क्या करना है। यहाँ पे देखिए, सबसे पहले तो यहाँ पे दिया हुआ है कि नेम ऑफ वर्क, ये काम क्या है। इसमें है construction of layout platform for Prayagraj. ये इलाहाबाद का प्रोजेक्ट है जिसके अंदर कोई लेआउट बनाना है, कोई प्लेटफॉर्म बनाना है, कंस्ट्रक्शन का काम है वो आपको बनाना है। तो उसके लिए क्या करेंगे हम, बेसिक इन्फॉर्मेशन क्या बताया डिपार्टमेंट ने कि आपका अर्नेस्ट मनी इसमें देना पड़ेगा पच्चीस हजार। अर्नेस्ट मनी ईएमडी क्या होता है, आगे की किसी वीडियो में हम इसके बारे में डिटेल में बात करेंगे, लेकिन मैं अभी फिलहाल में बता देता हूं कि जो ईएमडी होता है वो एक तरह का सिक्योरिटी अमाउंट आप डिपॉजिट करवाते हैं अपने टेंडर के साथ। बाद में जब आपका टेंडर में अगर आप रिजेक्ट हो जाते हैं या सक्सेसफुल भी रहते हैं टेंडर में, आपको टेंडर मिल भी जाता है, तो ये पैसा आपको वापस कर दिया जाता है। ये एज अ सिक्योरिटी मनी आप डिपार्टमेंट के पास जमा करवाते हैं टेंडर भरने के टाइम पे। तो पच्चीस हजार इसमें मांगा गया है सिक्योरिटी मनी, वो आपको डिमांड ड्राफ्ट के फॉर्मेट में या बैंकर चेक यानी F T R T G S in favour of, ये डिटेल उन्होंने दिया है, आप करवा सकते हैं। इसके अलावा एक और इंफॉर्मेशन ये दिया हुआ है कि आप अगर एमएसएमई हैं, एनएसआईसी हैं और या एसएसआई यूनिट है तो आपको ईएमडी देने की ज़रूरत नहीं है। आप अपना उद्योग आधार मेमोरेंडम यानी उससे जो एमएसएमई से आप रजिस्टर्ड हैं तो उसका डिटेल वेबसाइट के ऊपर अपडेट कीजिए, अपना सर्टिफिकेट जो है आपके पास वो अपडेट कर दीजिए, आपको ये पैसा भी पे करने की ज़रूरत नहीं है, आपको कोई सिक्योरिटी अमाउंट देने की ज़रूरत नहीं है। तो देखिए बहुत सारे ऐसे टेंडर आते हैं जिसके अंदर क्वेश्चन होता है कि हम स्टार्टअप हैं, हम इतना पेमेंट कैसे कर पाएंगे, जो सिक्योरिटी अमाउंट्स है बहुत बड़े-बड़े सिक्योरिटी अमाउंट्स आते हैं, हम कहाँ से पेमेंट कर पाएंगे, या सिर्फ एक टेंडर हो तो हम कर लें, एक टेंडर भरने से हमें थोड़ी काम मिल जाएगा, कम से कम कईयों टेंडर भरने पड़ते हैं तब कोई एक आध काम आपको मिलता है, तो बहुत सारे अमाउंट्स आपको फिल करने पड़ते हैं। तो ये गवर्नमेंट ने आपको फैसिलिटी दी हुई है कि अगर आप स्टार्टअप हैं, छोटी कंपनी है, स्मॉल मीडियम ऑर्गेनाइजेशन है, तो आपके लिए भी ऑप्शन है। आप सिर्फ अपने आप को ये प्रूफ कीजिए कि आप एमएसएमई हैं, अपने आप को रजिस्टर करवाइए, भाई मैं छोटा फर्म हूँ तो मैं रजिस्टर करवा सकता हूँ ताकि मुझे यहाँ पे पे ना करना पड़े, और ऐसे कितने टेंडर में हजारों टेंडर भर सकता हूँ बिना एक रुपए लगाए भी। तो मैं क्या करूंगा, अपना एमएसएमई, अगर मैं कोई छोटा मेरे पास बिजनेस है तो एमएसएमई एनएसआईसी वगैरह मैं अपने आप को रजिस्टर कराऊँगा और वो डिटेल लगा सकता हूँ। अगर मेरे पास नहीं है तो मैं पच्चीस हज़ार रुपये दे के इस टेंडर में पार्टिसिपेट करूँगा, वो पैसा मुझे वापस मिल जाएगा। या फिर अगर आ, मुझे वो पेमेंट अगर मैं उस कैटेगरी से बाहर हूँ, एमएसएमई हुई नहीं, मैं बड़ी कंपनी हूँ, तो हमें तो पे करना पड़ेगा ही पड़ेगा। तो ये चीज़ आपको पहले देखना है, पेमेंट से रिलेटेड चीज़ कि क्या आपको पेमेंट करना है, पेमेंट करने की कैटेगरी में आते हैं या आप एमएसएमई एनएसआईसी वगैरह हैं तो आपको पेमेंट भी करने की ज़रूरत नहीं है। इसके अलावा आप देखिए यहाँ पे डेट्स वगैरह दिया हुआ है, ये डेट को आप ध्यान से पढ़ें कि ये टेंडर कब कब आया है, कब तक ये रहेगा, लास्ट इसकी ओपनिंग कब होगा। तो इसकी जो है लास्ट टाइमिंग तेईस तारीख है और अट्ठारह तारीख से आप इसमें सबमिशन शुरू कर सकते हैं दस बजे से। तो डॉक्यूमेंट्स वगैरह भी हमने पढ़ लिया, ये चीज़ है कब तक चलेगा और किस दिन ये टेंडर ओपन हो जाएगा, ये डिटेल आपको एक बार देखनी है। तो ये बहुत ज़्यादा तो इस पर टाइम नहीं लगेगा बेसिक। फिर आप देखिए अगली चीज़ क्या है, कुछ इंस्ट्रक्शन भी इन्होंने दिया हुआ है, रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा। अगर इस टेंडर में पार्टिसिपेट करना है तो आपको पोर्टल के ऊपर जिस वेबसाइट पे ये टेंडर निकला हुआ है प्रोक्योरमेंट पे, वहाँ रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा। तो अगर आप पहले से रजिस्टर्ड हैं तो कोई इश्यू नहीं है, रजिस्ट्रेशन आपका पहले से हुआ हुआ है। अगर आप फर्स्ट टाइम करने जा रहे हैं तो आपको रजिस्ट्रेशन करने की ज़रूरत है। तो रजिस्ट्रेशन कैसे होता है और टेंडर में पार्टिसिपेशन कैसे होता है, इसके बारे में हम आपको डिटेल में आगे बताएँगे। लेकिन फिलहाल में ये अगर आपको चाहिए, क्योंकि मैं इसी वीडियो में ये सारी चीज़ें कवर नहीं हो सकती, वैसे ही ये वीडियो काफ़ी लंबी हो रही है, लेकिन मैं बाद में इसके बारे में आपको बताऊँगा कि किस तरह से रजिस्ट्रेशन होता है। और, और ये देखिए डिजिटल सिग्नेचर को भी आपको ज़रूरत होगी डीएससी की, ये इन्होंने बोला है क्लास टू या क्लास थ्री का डिजिटल सिग्नेचर आपके पास होना चाहिए। तो डिजिटल सिग्नेचर कैसे मैप करना है, रजिस्ट्रेशन कैसे करना है, उसके लिए मैं आपको डिटेल में वीडियो बाद में लेके आऊँगा। इसकी सीरीज अब चलती रहेगी, जिसके अंदर अभी तो आज हमने बिगिनिंग की बात करी है, इसमें स्टेप बाय स्टेप सारी चीजें मैं आपको बताऊँगा। लेकिन फिलहाल में अगर आपको अभी जरूरत है रजिस्ट्रेशन करने की, अभी कोई टेंडर आपका करना है तो आप हमें कॉल कर सकते हैं। हमारी रिमोट सर्विसेज, हमारे सर्विसेज अवेलेबल हैं, जिसमें हम टेंडर फिलिंग का काम करते हैं, बिड सबमिशन करवाते हैं, ऑनलाइन कराते हैं, आपको कहीं जाने की जरूरत नहीं, हमें कॉल करेंगे, आपको सारी चीज़ें समझाई जा सकती है और ऑनलाइन आपके कंप्यूटर को रिमोट पे लेके आपके ऑफिस से ही आपका टेंडर सबमिट करवा देंगे। इसके अलावा अगर आप और डिटेल जानना चाहते हैं तो हमारी वेबसाइट है, ये देखिए tender-experts डॉट कॉम, यहाँ पे हमने वो सारी डिटेल दी हुई है। आप बेसिक यहाँ पे विजिट करेंगे tender dash experts dot com, आप देखेंगे वेबसाइट पे, और यहाँ पे चले जाएँगे बिडर के सेक्शन में। बिडर के सेक्शन में अगर आप जाते हैं तो यहाँ पे स्टेप बाय स्टेप एक एक चीज हमने मतलब विथ स्क्रीनशॉट वो सारी चीजें यहाँ पे बताई हुई हैं, जहाँ पे आपको रजिस्ट्रेशन कैसे करना है और आपको डीएससी किस तरह से मैप होगी, बिडिंग किस तरह से होगा, वो सारी चीजें यहाँ पे देखिए। सबसे पहले क्या है, हमने बताया प्री रिक्वायरमेंट क्या है, रजिस्ट्रेशन कैसे होगा ई प्रोक्योरमेंट पोर्टल पे, डीएससी कैसे मैप होगा, पासवर्ड कैसे जनरेट होगा, डीएससी मैपिंग का प्रोसेस है, टेंडर पार्टिसिपेशन का प्रोसेस है, रीसबमिशन, मतलब एक एक चीज आप यहाँ से भी देख सकते हैं। एक बार यहाँ पे आप क्लिक करेंगे, ये देखिए क्या क्या चीजें कंप्यूटर में होनी चाहिए, रजिस्ट्रेशन का क्या क्या प्रोसेस है, पासवर्ड किस तरह से आप बनाएँगे, तो वो सारी डिटेल अभी फिलहाल के लिए आप यहाँ से जाकर रेफर कर सकते हैं। अगर कोई डिपार्टमेंट यूजर है जिनको फर्स्ट टाइम में टेंडर पब्लिश करना है और किस तरह से करना है, क्या करना है, तो आप यहाँ पे जा सकते हैं डिपार्टमेंट यूजर में। और इसी तरह से डिपार्टमेंट यूजर के लिए सेपरेट एक एक चीज कैटेगराइज्ड इंफॉर्मेशन मैं, हमने आपको यहाँ पे प्रोवाइड किया हुआ है, जैसे रिक्वायरमेंट क्या है, किस तरह से प्री रिक्विजिट्स होते हैं प्रोक्योरमेंट पे, ऑनबोर्डिंग कैसे हो सकता है, डिपार्टमेंट का यूजर आईडी वगैरह कैसे क्रिएट होगा, डिटेल्ड इंफॉर्मेशन आपको यहाँ पे मिलेगी। तो फिलहाल में चलिए हम वापस वहाँ चलते हैं, आप यहाँ से रेफर कर सकते हैं। वापस मैं बात करता हूँ कि डीएससी आपको चाहिए, डिजिटल सिग्नेचर रजिस्ट्रेशन मैपिंग वगैरह करना पड़ेगा। उसके बाद से बिड सबमिशन बता रहे हैं कि ये ऑनलाइन होगा। देखिए आप इस बात का ध्यान रखें, इन्होंने लिखा हुआ है ये ऑफलाइन नहीं है, आपको ऑनलाइन टेंडर पे सबमिट करना ही होगा। उसके बाद से अब देखिए जो जरूरी चीज है आपकी एलिजिबिलिटी की, ये तो बेसिक आपका एलिजिबिलिटी होने के बाद की चीज है कि आप रजिस्ट्रेशन, डिजिटल सिग्नेचर और सबमिशन करेंगे। यहाँ पे देखिए एलिजिबिलिटी के लिए मेन चीज लिखी हुई है, वो ये है कि pre qualification criteria for the bidder. आपका प्री क्वालिफिकेशन, आप इस टेंडर को में पार्टिसिपेट करने के लिए आपके पास क्या चीज होनी चाहिए ताकि आप इस टेंडर के लिए एलिजिबल हो जाएँ। तो यहाँ पे देखिए मैंने ये हाईलाइट किया हुआ है, ऐसे हाईलाइट होता नहीं है, जनरल एक ही तरह से सब जगह लिखा हुआ होता है, मैंने हाईलाइट किया हुआ है ताकि आप इस चीज पे गौर कर सकें। यहाँ पे देखिए क्या है, documentary evidence satisfying pre qualification criteria should be provided as per the technical bid. इसमें सबसे पहले अर्नेस्ट मनी डिपॉजिट जो पच्चीस हजार का इन्होंने मांगा हुआ है, उसका डीडी, ईएमडी, डीडी दे रहे हैं, बैंक गारंटी या जो भी मांगा हुआ है, एनईएफटी वगैरह, वो डिटेल्स का आपको स्कैन कॉपी करके देना होगा। जीएसटी रजिस्ट्रेशन इसमें मांगा गया है कि आपके पास जीएसटी रजिस्ट्रेशन होना चाहिए। अगर आपके पास नहीं है तो आपकी एलिजिबिलिटी समझ लीजिए नहीं है इस टेंडर के लिए। तो जीएसटी होना जरूरी है आपके पास। अक्सर लोगों के पास आज के टाइम में जीएसटी है, जीएसटी के बगैर काम हो ही नहीं रहा है कहीं पे भी, तो जीएसटी आपके पास है। पैन कार्ड, मुझे नहीं लगता कि शायद ही कोई आदमी आज के टाइम में होगा जो छोटा मोटा भी बिजनेस करता हो, छोटा मोटा भी धंधा करता हो, उनके पास पैन कार्ड ना हो। इसके अलावा अगर आप जीएसटी में रजिस्टर्ड हैं तो आप GST R, GST R one, GST R three B वगैरह फाइनेंशियल ईयर के सब अपलोड करते ही हैं, तो उसके एक्नॉलेजमेंट का जो फिलिंग करते हैं उसका एक्नॉलेजमेंट का आपसे मांगा जा रहा है ताकि ये इस बात से अश्योर्ड हो जाए कि हाँ आप जीएसटी रिटर्न करते हैं। उसके बाद से relevant document as per clause number two special condition, आगे स्पेशल कंडीशन उन्होंने देखा हुआ दिया हुआ है इसी टेंडर में, जिसके अंदर बोला हुआ कि कुछ और भी डॉक्यूमेंट्स आपको चाहिए होंगे जो हमने वहाँ पे बताए हुए हैं। और इसके अलावा the tender document duly signed and seal in each page excluding the bill of quantity, ये बहुत ही अहम पार्ट है। यहाँ पे देखिए जनरली डिपार्टमेंट क्या बोल रहे हैं कि आपको ये सारे डॉक्यूमेंट तो देने ही देने हैं, ये जो डॉक्यूमेंट हमने डाउनलोड किया है, ये टेंडर का डॉक्यूमेंट, ये भी आपको देना है, हर पेज पे साइन और सील होना चाहिए। कितनी बार लोगों के टेंडर इस वजह से रिजेक्ट हो जाते हैं कि ये वाली लाइन नहीं पड़ी।
टेंडर के डॉक्यूमेंट अपलोड तो कर दिए, उन्हें लगा कि डिजिटल सिग्नेचर तो लगा हुआ है मेरे कंप्यूटर में, इसमें साइन तो हो जाएगा, लेकिन जब डिपार्टमेंट बोल रहा है कि भाई हमें डली साइन चाहिए हाथ से और सील चाहिए आपके कंपनी का, तो आप वैसे मत अपलोड करें। हर पेज पे बोला हुआ है, ईच पेज, बीओक्यू जो बिल ऑफ क्वांटिटी है वो तो एक्सेल की फाइल है, उस पे डालने की जरूरत नहीं है, लेकिन उसके अलावा सारे फाइल पे आपको जितने भी डॉक्यूमेंट आप अपलोड कर रहे हैं उन सब पे, जैसे आपने ये जीएसटी भी लगाया उस पे भी सील एंड साइन कीजिए, पैन कार्ड लगा रहे हैं उस पे भी सील एंड साइन कीजिए। इसके अलावा ये वाला जो डॉक्यूमेंट आपने टेंडर का डॉक्यूमेंट जो हम रहे हैं अभी, इसको भी सील और साइन करके अपलोड करना पड़ेगा। ये बहुत अहम चीज है, इस, इन चीजों पे आपको गौर करना होगा कि हर पेज पे, यानी इस, इसको एक बार प्रिंट कर लीजिए, या आपके कंप्यूटर में अगर आपका सील एंड साइन सेव है जिस, जिसको आप अटैच कर सकते हैं तो अटैच कीजिए, अदरवाइज इसको प्रिंट करके सील एंड साइन कीजिए और फिर से स्कैन करके इस डॉक्यूमेंट को आप लगाएँगे। इसके अलावा प्राइस पार्ट के बारे में इन्होंने बताया कि बिल ऑफ क्वांटिटी, यहाँ पे आप देखेंगे कि बीओक्यू का नाम की एक फाइल उसके अंदर दिया हुआ है डिपार्टमेंट में, तो ये फाइल एक्सेल की फाइल है, डाउनलोड करके और रेट्स वगैरह इसके अंदर आप भर के भरना होगा। तो ये एलिजिबिलिटी की तो बात नहीं है, तो जब पार्टिसिपेट करेंगे तो मुझे वो चीज चाहिए। एलिजिबिलिटी में ये बेसिक चीज आपकी क्लियर हो गई कि ये ये डॉक्यूमेंट्स आपके होने चाहिए। अब बाकी के और चीजें इन्होंने बोला है कि ये चीजें होनी चाहिए, होनी चाहिए, कोई कंडीशन नहीं होनी चाहिए, वो आप बेसिक पढ़ सकते हैं। टेंडर की वैलिडिटी 90 डेज का है, यानी 90 दिन तक आपकी बिड वैलिड रहेगी, उसके बाद अगर करना होगा तो डिपार्टमेंट आपसे अप्रूवल लेगा, तो उतने दिन के अंदर अंदर वो टेंडर को फाइनलाइज कर लेंगे 90 दिन के अंदर। इसके अलावा देखिए एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के अंदर इन्होंने बोला है whether to should submit documentary evidence for execution. ये देखिए जो स्पेशल कंडीशन के अंदर जो दूसरी चीज मांगी गई थी वो क्या था कि should submit documentary evidence for execution of similar job during last five years for the date of publication of the tender. यानी आज 10 तारीख को ये टेंडर पब्लिश हुआ है, तो इस डेट से पहले पहले आप पिछले 5 साल के अंदर का आपको कोई ना कोई वर्क आपने अगर ऐसा किया हुआ है, यानी इस तरह का कंस्ट्रक्शन कहीं किया हुआ है आपने, तो उसका एविडेंस आपको देना पड़ेगा। यानी वर्क कंप्लीशन का कहीं आपको वर्क ऑर्डर मिला हो या सर्टिफिकेट मिला हो जिसमें कि आपका ये क्लियर हो कि हाँ भाई आपने सेटिस्फैक्टरी ये हमारा काम कंप्लीट करके दिया है, वो डॉक्यूमेंट आपको यहाँ पे देना पड़ेगा। ये है एडिशनल रिक्वायरमेंट में आपको। तो बस उतना ही मांगा गया है कि आप पिछले 5 साल में अगर कहीं पे भी इस तरह का काम, इससे डिपार्टमेंट ये श्योर करना चाहता है कि आप ये काम कर भी सकते हैं कि नहीं कर सकते हैं, पहले कभी इस तरह का काम किया है कि नहीं किया है। तो पिछले 5 सालों के अंदर कोई, कोई भी काम किया हो जो इस तरह का हो, इससे मिलता जुलता काम हो, जिसकी जो है 10 लाख, ये 9.77 लाख लाख तक का उसकी वैल्यू रही हो, यानी कोई काम आपने किया हो जो 10 लाख तक का हो या उससे ज्यादा का हो आपने किया हो और इसी तरह का कंस्ट्रक्शन का काम हो तो आपने किया है तो वो डॉक्यूमेंट चाहिए। अगर वो डॉक्यूमेंट आप नहीं दे पाते हैं तो आप इसके लिए एलिजिबल नहीं है, यानी आपने पहले कहीं काम नहीं किया है तो फिर आप इस टेंडर में पार्टिसिपेट ना करें। अगर आपने इस तरह का किया हुआ है, आपके पास सर्टिफिकेट है, बिल्कुल आप इस टेंडर के लिए आप एलिजिबल हैं। ये तीन चार डॉक्यूमेंट्स इसके लिए सिर्फ चाहिए थे। आपने देखे कि ये कितना आसान है, ये पूरा बारह पेज मुझे नहीं लगता कि अभी एलिजिबिलिटी के लिए पढ़ना पड़ेगा। बाकी और scope of work, terms and conditions के बारे में आपको थोड़ा सा डिटेल पढ़ लेना चाहिए कि और भी क्या-क्या चीजें चाहिए हमें, जिसमें इन्होंने बोला है कि भाई जो आप रेट कोट कर रहे हैं, ये भी इंपॉर्टेंट चीज है कि रेट कोट कर रहे हैं आप टेंडर के अंदर, तो उसके अंदर इसका एब्स्ट्रैक्ट ऑफ कॉस्ट के डिटेल इन्होंने इस, इसी में दिया हुआ है कि किस तरह से है। Quantity allotted under the scope of sub contract are tentative and may vary. बाकी चीजें बताएँ कि टाइम टू टाइम हो सकता है, वेरी भी हो सकता है, कुछ चीजें हम नहीं भी ले सकते हैं इसके अंदर, तो उस सब चीजों के लिए आपको रेडी होना चाहिए। बाकी का जो है ये स्कोप है, बेसिक स्कोप, इसकी क्या-क्या चीजें हैं जो इन्होंने बताए हुए हैं। साइट मोबिलिटी कब से शुरू हो जानी चाहिए, इसके साथ ड्राइंग भी दिया हुआ है, तो आप पहले ड्राइंग वगैरह इसका डाउनलोड कर सकते हैं। देखिए इस जो हमने जिप डाउनलोड किया ना, उसके अंदर एक ड्राइंग भी दिया हुआ था, ये वाली फाइल अगर आप इसको ओपन करेंगे तो ये ड्राइंग है, तो आपको ड्राइंग का भी पता होना चाहिए, क्योंकि इस फील्ड में अगर आप काम करते हैं तो ये सब चीजें आपके लिए बड़ी बात नहीं है। ये तो कंस्ट्रक्शन के लिए मैं बोल रहा हूँ, किसी दूसरे फील्ड में इस तरह की ड्राइंग की जरूरत भी नहीं पड़ती है, लेकिन अगर मैं कंस्ट्रक्शन में हूँ ही तो मुझे ये ड्राइंग वगैरह कोई बड़ी चीज थोड़ी है, मुझे तो पता ही होना चाहिए कि ये ड्राइंग किस तरह से है, इसमें क्या क्या चीजें चाहिए। डिपार्टमेंट ने सारी डिटेल दी हुई है कि इस तरह से ये काम होगा, ये इसकी ड्राइंग है, तो आपको ये समझना होगा कि ये काम में क्या क्या चीजें मांगी जा रही है, क्या आप ये काम कर सकते हैं, नहीं कर सकते हैं, वो चीज आप पढ़ सकते हैं भरने से पहले। एलिजिबिलिटी में ये अभी फिलहाल इसकी जरूरत नहीं है, ये तो आपको मैंने एलिजिबिलिटी बताया कि आपने एलिजिबिलिटी चेक कर लिया, अब आपको ये क्लियर हो जाएगा कि हाँ मैं इस टेंडर को भर सकता हूँ या नहीं भर सकता हूँ, आप अप्लाई कर सकते हैं कि नहीं कर सकते हैं। इसका मतलब यहाँ पे देखिए डिपार्टमेंट ने कहीं पे भी आपसे नहीं मांगा है कि आप एक कंपनी होने चाहिए या आपके पास कंपनी का रजिस्ट्रेशन आपको देना पड़ेगा। सीधा बोल रहे हैं पैन कार्ड दीजिए, जीएसटी दीजिए। जीएसटी इंडिविजुअल के नाम से भी रजिस्ट्रेशन हो सकता है, पैन कार्ड इंडिविजुअल के नाम से होता है, तो एक इंडिविजुअल भी इस टेंडर में पार्टिसिपेट कर सकता है। अगर आप कंपनी है तो भी आप कर सकते हैं, कोई ऐसा इसमें मैंडेटरी नहीं है कि नहीं यही आप एक कंपनी होंगे जब भी पार्टिसिपेट कर सकते हैं। तो देखिए कितना आसान था, चार पाँच चीजें हैं, बस थोड़ी टाइम के लिए आपको पढ़ना होगा, आपको पता चल जाएगा कौन कौन से डॉक्यूमेंट इसके अंदर हैं और थोड़ा टाइम देना पड़ेगा। देखिए मैं इसको पढ़ने के लिए लगभग मुझे एक घंटे का टाइम लगा था, मैंने ये सारी चीजें डिटेल में पढ़ी थी। आपको भी कम से कम किसी टेंडर में पार्टिसिपेट करने के लिए आधे एक घंटे का तो टाइम देना पड़ेगा इसके डिटेल्स को रीड करने के लिए, अगर टेंडर छोटा है तो। अगर कोई बड़ा टेंडर है, करोड़ों का है, मल्टी करोड़ में है, तो फिर आपको प्रॉपर टाइम देना पड़ेगा, क्योंकि बिजनेस की बात है, धंधे की बात है, छोटी सी आप मिस करते हैं और, और रिजेक्शन आपका हो जाएगा, फायदा नहीं होगा। तो डिटेल में थोड़ा सा टाइम दीजिए, कोई इश्यू नहीं है, एक दिन का टाइम लगा लीजिए। अगर सौ करोड़ का टेंडर है तो क्या हो गया, एक दिन, दो दिन, तीन दिन मुझे अगर डॉक्यूमेंट्स को सही से पढ़ने में लग गए, कम से कम हमारी टेक्निकल क्वालिफिकेशन तो क्लियर हो गई कि मैं फर्स्ट स्टेज को क्लियर करूँगा। बाद में रेट्स के बारे में देखेंगे कि रेट्स अगर मेरा लो आता है मैं तो मैं मुझे टेंडर मिलने के बहुत ज्यादा चांसेस हैं।
इसलिए टेंडर डॉक्यूमेंट में ही जितना टाइम आपको देना है आप दे सकते हैं, बाकी और चीज में कोई टाइम नहीं लगता। सबमिट करने में पांच मिनट लगते हैं, दस मिनट लगते हैं बिड को सबमिट करने में, अगर आपके पास सारी चीजें रेडी हैं तो। तो मैंने आपको ये बताया कि चीजें आपने ड्राइंग वगैरह को चेक कर लेना है। उसके बाद से कंप्लीशन पीरियड बताया कि तीन महीने के अंदर अंदर काम कंप्लीट हो जाना चाहिए। ये बेसिक टर्म्स की मैं बात कर रहा हूं, आप टेंडर डॉक्यूमेंट किस तरह से पढ़ेंगे, क्या-क्या चीजें इंपॉर्टेंट है, मैं उस पर फोकस कर रहा हूं कि वो सारी चीजों को आपको गौर करना है कि आप जो भी ले रहे हैं आप ये देख लीजिए कि ये तीन, तीन महीने के अंदर अंदर ये काम कंप्लीट करके दे सकते हैं कि नहीं दे सकते हैं। रेट्स वगैरह के बारे में देखिए ये बता दिया है, बहुत अच्छी चीज है कि successful bidder must submit their offer strictly as per the bill of quantity. जो कुछ भी बिल ऑफ क्वांटिटी में है वही चीज रहेगा, बाद में कोई चेंजेस मॉडिफिकेशन का एक्सेप्ट नहीं किया जाएगा। और आगे बताया must quote the basic rate including all other taxes and duties. एक बहुत ही क्लियर डॉक्यूमेंट इन्होंने लिखा है, टेंडर का डॉक्यूमेंट। बहुत जगह ऐसे कंफ्यूजन हो जाते हैं लोगों को। इन्होंने बोला कि all other taxes and duties, यहाँ पे ब्रैकेट में लिख दिया है एक्सक्लूडिंग जीएसटी। अगर ये चीज नहीं लिखते तो लोगों के लिए कंफ्यूजन हो जाता कि जीएसटी इसका मतलब मुझे उसमें इंक्लूड करके ही देना है, जो भी मैं बेसिक रेट डालता हूं उसमें मैं अपना जीएसटी जोड़ ही लेता हूं। लेकिन नहीं, इन्होंने बोला कि नहीं, जीएसटी के अलावा अगर कोई टैक्सेस हैं आपके पास, कोई और ड्यूटीज हैं, तो आप पहले ही अपने रेट में उसको जोड़ लीजिए, क्योंकि बाद में हम उसको एंटरटेन नहीं करेंगे। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है आपको समझने के लिए कि जीएसटी के अलावा बाकी जितने भी आपके खर्चे हैं अपने रेट्स में आप जोड़ लीजिए। जीएसटी के बारे में इन्होंने बताया हुआ है, यहाँ पे देखिए, आगे बात करेंगे उसके बारे में। पेमेंट टर्म के बारे में बात किया कि जब अब टेंडर आपको अवार्ड हो जाएगा उसके बाद की ये बातें हैं कि आपको परफॉर्मेंस गारंटी देनी पड़ेगी, किस तरह से काम होगा, किस तरह से आपको पेमेंट किया जाएगा, ये थ्री परसेंट और फाइव परसेंट के लिए और कितने दिनों में होगा, ये सब चीजें तो आप सक्सेसफुल हो गए, टेंडर आपको मिल गया, उसके बाद की बातें हैं। तो इसको भी आप पढ़ लेंगे, थोड़ा सा टाइम लगेगा, ये कोई बहुत बड़ा डॉक्यूमेंट तो है नहीं, लेकिन ये अभी टेंडर भरने के टाइम में इसकी जरूरत उतनी नहीं है। जो आपको देखने की जरूरत थी मैंने आपको बता दिया। सिक्योरिटी डिपॉजिट आपको फाइव परसेंट का करना है, वो किस तरह से आपको रिफंड होगा, कब तक वैलिड रहेगा, वो सारी डिटेल यहाँ पे दी हुई है डिपार्टमेंट ने। अब इसके अंदर क्वालिटी, जो क्वांटिटी की वेरिएशन की बात की है डिपार्टमेंट ने कि भाई अभी जो हमने बताया है ये कल को जरूरत पड़ने पे इसको हम कम भी कर सकते हैं, बढ़ा भी सकते हैं। अगर बढ़ाएंगे तो उसके लिए एक्स्ट्रा पैसा देंगे। यहाँ पे क्लियर उन्होंने लिखा हुआ है कि अगर हम उसको बढ़ाएंगे तो जो रेट आप कोट कर रहे हैं उसके अकॉर्डिंग ही आपको पैसा एक्स्ट्रा मिलेगा। तो ये कोई बड़ा कंसर्न नहीं है, लेकिन इसको एक बार पढ़ लेना जरूरी है। मेंटेनेंस और डिफेक्ट वगैरह के बारे में आपसे क्लियर ये बात लिया जा रहा है कि भाई अगर कोई इश्यू आता है, मेंटेनेंस आती है, कोई प्रॉब्लम आता है, छह महीने के अंदर अंदर जो आप काम कर रहे हैं उसके अंदर कोई भी डिफेक्ट या कोई प्रॉब्लम आएगी तो आपको इमीडिएट उसको रेक्टिफाई करना होगा। अगर आप नहीं रेक्टिफाई करते हैं तो डिपार्टमेंट क्या एक्शन लेगा आपके अगेंस्ट, वो सारी चीजें इसके अंदर लिखी हुई है। तो ये सारी बातें हैं तो जरूरी, लेकिन ये बिड आपको सबमिट आपको मिलने के बाद की हैं, जब आपको ये टेंडर अवार्ड हो जाएगा उसके बाद की हैं। तो आप फिलहाल आप ये पढ़ें या बाद में पढ़ सकते हैं, लेकिन ये चीजें तो बेसिक है। कोई भी अगर मैं काम करता हूं तो उसकी मुझे गारंटी तो लेनी पड़ेगी, कितने दिन तक उसका पीरियड है, वारंटी वगैरह है, काम वैसा करके देंगे, रेट उसी हिसाब से हम कोट करेंगे कि अगर मैं कोई काम करता हूं और मैं, मैं चाहता हूं कि इसकी दस साल की वारंटी मुझे देना पड़ेगा तो दस साल का लिए मैं वारंटी का भी अपना रेट्स, रेट कोट करने के टाइम में ये सब चीजें उसमें ऐड करनी पड़ेंगी, क्योंकि मुझे पता है कि जो डिफेक्ट आते हैं वो कितनी बार आ सकते हैं, क्या हो सकते हैं, तो वो सारी चीजें मुझे रेट एस्टिमेट करने में आसानी करेंगे। तो ये सारी चीजें हैं। पेनाल्टी वगैरह भी आपको लग सकता है अगर आप काम डिले करते हैं, तो उसके बारे में भी बताया गया कि अगर आपने काम टाइम पे नहीं किया, डिले नहीं किया, क्या अगर जरूरत के हिसाब से नहीं किया तो क्या पेनाल्टी वगैरह लग जाएगा। टैक्सेस एंड ड्यूटीज के बारे में उन्होंने आपको क्लियर कर दिया कि आपको अपना पहले से जोड़ लेना है। अगर आप बाद में कुछ भी बोलते हैं रेट डालने के बाद कि मेरा ये अलग से कोई ड्यूटी इसमें चार्ज लग रहा है, ये है, डिपार्टमेंट इसके लिए आपको पे नहीं करेगा। फिर अगली चीज देखिए, गुड्स एंड सर्विसेज के बारे में अलग से एक पॉइंट बना के इन्होंने डिटेल बता दिया है कि इसको तो भरना जरूरी है, गवर्नमेंट मैंडेट है। तो ये क्या करा इन्होंने कि without prejudice to stipulate in general condition of contract the quoted price shall be exclusive of goods and service taxes. यानी इन्होंने बोला कि पहले हम इसको फिक्स नहीं कर रहे हैं, जो भी रेट आप डालेंगे वो रेट एक्सक्लूसिव होगा, यानी उसमें जीएसटी इन्वॉल्व नहीं होगा, क्योंकि इसके चेंज होने के चांसेस होते हैं, ये बाद में बढ़ घट भी सकता है जरूरत के हिसाब से। इसलिए इन्होंने बोला था GST as legally leviable and payable by the bidder under the provision of application applicable law act shall be paid extra by BBJ, department का नाम है। यानी यहाँ क्लियर उन्होंने बोल दिया कि जो कुछ भी एप्लीकेबल होगा बाद में जीएसटी वो एक्स्ट्रा आपको पे की जाएगी, यानी जो रेट आप डाल रहे हैं उसके ऊपर जो एक्स्ट्रा जीएसटी बनता है वो आपको अलग से पे किया जाएगा। यानी कि आप अपने रेट में जीएसटी इंक्लूड मत करें, आपको बाद में जो भी होगा आप उसके लिए बिल प्रोड्यूस करेंगे। इन्होंने यहाँ पे बताया है कि टेक्नो कमर्शियल के साथ आप अपने बिल वगैरह प्रोड्यूस करेंगे टाइम टू टाइम पे कि यहाँ पे मेरे जीएसटी का इतना खर्च हुआ है, ये S G S T, S C G S T, I G S T, जिसने भी जितने भी हुए वो बिल आप प्रोड्यूस करेंगे, डिपार्टमेंट आपको उसके अकॉर्डिंग आपको एक्स्ट्रा पे कर देगा, आपके बिल के भुगतान कर देगा। बाकी लेबर लॉ वगैरह ये सारी चीजें तो आपको ही देखनी है। उन्होंने उसमें बोला गया कि लेबर के बेनिफिट्स जो भी हैं, ये पीएफ वेजेस वगैरह वो आपको देखना है, डिपार्टमेंट इसमें कुछ नहीं उसके लिए जिम्मेदार है। तो ये सब तो बेसिक टर्म्स होते हैं। अगर मैं काम करवा रहा हूँ या मैं कोई काम ले रहा हूँ तो मेरे एम्प्लॉय की जिम्मेदारी मेरी है, किसी का गवर्नमेंट डिपार्टमेंट की तो नहीं होगी, लेकिन ये सारी चीजें क्लियर कर दिया हुआ है डिपार्टमेंट ने, ये सारी लिख दिया था। अब नीचे की जो जितनी भी चीजें हैं ये कुछ नोट्स हैं, वो आप देख सकते हैं कि कब रिजेक्ट होंगे, एक्सेप्ट होने, या कोई दिक्कत वाली बात है, या बेसिक जो रूल्स गाइडलाइंस हैं वो है। तो एलिजिबिलिटी के लिए सिर्फ उतना ही था। रेट को एस्टिमेट करने के लिए आपको दे दिया हुआ है इन्होंने कि एब्स्ट्रैक्ट ऑफ कॉस्ट, जो कॉस्ट आप जो करेंगे वो किस तरह से करने, इसके बेसिस पे आप पढ़ लीजिए कि ये ये क्या क्या चीजें इसमें चाहिए, किस किस तरह की चीजें हैं, उसके अकॉर्डिंग आप देख लें। उसके बाद अपने रेट को एस्टिमेट करें कि ये ये चीजें उसके अंदर आपको जोड़ना है, जैसे supply, cutting, bending, placing, binding of reinforcement in foundation and ये सारी चीजें आपको देखना है कि ये मटेरियल, ये सारा चीजें ड्राइंग के अकॉर्डिंग आप ही को रेडी करना है। और ये 1.50 मीट्रिक टन में होगा, तो इस हिसाब से आप जोड़ बना लीजिए कि किस तरह से होना और रेट वगैरह आप उस हिसाब से अपना वहां पे कोट करेंगे।
तो रेट कैसे कोट करना है वो तो बीओक्यू की फाइल है, उसमें सीधा जाना है, उसको ओपन करना है और रेट कोट कर लेना है। तो फिलहाल अभी मैं उस बारे में नहीं जाना चाहता हूँ कि रेट किस तरह से फिलिंग होगी, बीओक्यू में किस तरह से करना है, क्योंकि हमारा आज का टॉपिक था कि मैं एलिजिबल कैसे हूँ। तो मैंने आपको एलिजिबिलिटी के बारे में आपको बता दिया कि एलिजिबिलिटी चेक किस तरह से होती है। यानी अगर मैं इसमें देखूं, स्किमिंग तेजी से अगर मैं पढ़ने की बात करूं, अगर मुझे बहुत एक्सप्लेन ना करना पड़े तो मुझे लगता है कि इस डॉक्यूमेंट को मैं आधे घंटे के अंदर अंदर अपनी जरूरत की चीजें समझ जाऊंगा कि मुझे क्या-क्या चीजें चाहिए, और जो इस फील्ड में है उनको और आसानी से चीजें पता चलती हैं कि हाँ कंस्ट्रक्शन में ये चीजें चाहिए, ये, ये चीजें चाहिए। अब ये चीजें मेरे पास हैं, मैं तुरंत ये सारी चीजों का स्कैन कॉपी वगैरह रेडी करूंगा और टेंडर में पार्टिसिपेट करने के लिए मैं तैयार। तो ऐसे होता है कि आप अप्लाई कर सकते हैं, गवर्नमेंट के tenders हैं, आप स्टार्टअप हैं तो क्या इशू है, आपसे कुछ भी नहीं ऐसा स्टार्टअप वाली बात कर रहे हैं। अगर आपके पास मान लीजिए अभी-अभी आपने शुरू किया है कोई काम, तो उसमें आपको ये देखना पड़ेगा कि जैसे मैं स्टार्टअप हूँ, लेकिन हो सकता है पिछले एक साल से मैं ये काम कर रहा हूँ, तो एक साल में मेरे पास एक्सपीरियंस अगर दस लाख का कोई काम किया होगा, क्योंकि इसके अंदर देखिए क्या था, पांच साल का एक्सपीरियंस, पांच साल में कोई भी एक काम आपने ऐसा किया है सिमिलर कि नहीं किया है, ये आपको देना पड़ेगा। तो अगर मैं आज ही कंपनी शुरू किया हूँ तो मैं तो इस, वो चीज़ नहीं दे सकता, लेकिन अगर मैंने एक साल में पिछले, पिछले ही साल या पिछले चार छह महीने के अंदर अंदर मैंने कोई काम कंप्लीट किया है जिसकी वैल्यू इतनी है, एलिजिबल हो गया मैं, मैं वो डॉक्यूमेंट दे दूंगा कि हाँ मैं एलिजिबल हूँ, मैं ये काम कर सकता हूँ। तो एलिजिबिलिटी चेक करना इसी, यही प्रोसेस है किसी भी टेंडर का। ई प्रोक्योरमेंट के किसी भी वेबसाइट पे आप जाइए, इसी तरह से आप चेक करेंगे और उसके बाद आपको पता चल गया कि हाँ आप टेंडर में एलिजिबल हैं, आप पार्टिसिपेट कर सकते हैं इस टेंडर में। तो ये बहुत ही आसान तरीका है, आप इसको फॉलो करेंगे तो मुझे उम्मीद है कि ये कंसर्न जो बहुत ही मेजर है, जो बहुत अक्सर लोग पूछते हैं कि मैं कर सकता हूं कि नहीं कर सकता हूं, एज ए इंडिविजुअल मैं हूं, मैं कर सकता हूं कि नहीं कर सकता हूं, या एक कंपनी हूं मैं, मेरे पास क्या-क्या डॉक्यूमेंट चाहिए, कौन-कौन सी चीजें चाहिए, तो यहां से आपको पता चल जाएगा कौन सी डॉक्यूमेंट चाहिए और आप इसमें एलिजिबिलिटी आपकी बन रही है कि नहीं बन रही है। अब आगे जब ये सारी चीजें एलिजिबिलिटी हो गई तो टेंडर में अब मैं किस तरह से अप्लाई करूंगा, किस तरह से वेबसाइट के ऊपर जाकर रजिस्ट्रेशन करूंगा, मैंने आपको ये डिटेल बताई कि वेबसाइट के ऊपर अभी फिलहाल क्योंकि वो, वो सारी चीजें एक वीडियो में बनाना बहुत मुश्किल है, क्योंकि वो बहुत ही लंबा प्रोसेस हो जाएगा। आगे हम वीडियो लेके आएंगे जिसके अंदर अगले स्टेप हम बताएंगे रजिस्ट्रेशन कैसे करना है, फिर इसमें पार्टिसिपेशन कैसे होगा, डीएससी मैपिंग कैसे होगी, वो सारी डिटेल हम आगे के step one by one videos में आपको शेयर करेंगे डिटेल के साथ। तो आप वीडियो को देखते रहिए, अगर कहीं पे आपको लगता है कोई चीज़ मिस हुई है तो एक बार फिर से वीडियो को थोड़ा सा पीछे करके देखिए, रिपीट करके देखिए, बहुत सारी चीज़ें इसके अंदर हैं जो आपको मुझे उम्मीद है कि क्लियर हो जाएंगी। मुझे लगता है कि मैंने वो सारी इन्फॉर्मेशन बताई है जिससे कि एक बेसिक कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाना चाहिए कि अप्लाई कैसे है, मैं इसके लिए एलिजिबल हूं कि नहीं हूं, ये बात इससे क्लियर हो जानी चाहिए। फिर भी अगर कोई कंसर्न है तो आप Tender-Experts को किसी भी टाइम कॉन्टेक्ट कर सकते हैं। हम बिड सबमिशन करने में पूरा हेल्प करेंगे, आपको कोई क्वेरी क्लैरिफिकेशन है वो प्रोवाइड करेंगे, या आप हमारी सर्विसेज ले सकते हैं जिसके अंदर हम बिड सबमिट करवाते हैं। बिड आपको सबमिट करना है, डॉक्यूमेंट्स आपके पास हो, आप हमें कॉल कीजिए, आपको तुरंत रिमोट लेके आपका बिड सबमिट कराने का पूरा काम हम कर सकते हैं और करते हैं, हमारा यही काम ही है। तो अगर टेंडर पार्टिसिपेट करने के बीच में कोई प्रॉब्लम आ गई, कहीं कोई एरर आ गया, कोई दिक्कत हो गई, नहीं हो पा रहा है, आगे नहीं बढ़ पा रहे हैं, आप हमें कॉल कर सकते हैं, इमीडिएट आपको सपोर्ट प्रोवाइड किया जाएगा। तो हमारे ये सारे सर्विसेज हैं जिसमें आप Tender-Experts को किसी भी टाइम कॉल कर सकते हैं। साथ ही मैं आप लोग से रिक्वेस्ट करूँगा कि वीडियो को शेयर कीजिए, वीडियो इंपॉर्टेंट है, बहुत लोगों को इससे फ़ायदा हो सकता है। जो लोग बिजनेस अभी शुरू कर रहे हैं, बिजनेस में डील कर रहे हैं, स्टार्टअप हैं या पुरानी कंपनीज हैं जो अभी तक इन टेंडरिंग में डील नहीं करती हैं, हज़ारों लाखों टेंडर आ रहे हैं, कंपटीशन उस लेवल का नहीं हो रहा है, तो आपके लिए बहुत अपॉर्चुनिटी है, बिजनेस के बहुत अपॉर्चुनिटीज हैं ई प्रोक्योरमेंट के थ्रू। तो वीडियो को शेयर कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को ये चीज़ पता चलेगी, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को फ़ायदा होगा। लाइक कीजिए, सब्सक्राइब भी कीजिए ताकि आगे के आने वाले हमारे वीडियोस के बारे में आपको इंटीमेशन मिलता रहे। तो आज के लिए मुझे उम्मीद है इतना ही काफ़ी है। एक चीज़ मैं, मैं बता रहा था, भूल गया बीच में, कि फिर से एक बार बता दूँ कि बाकी अगर आपको अर्जेंसी है, जल्दी में आपको बिड सबमिट करना है, तो या तो आप हमारे वेबसाइट पे जाके यहाँ पे देखिए डिटेल हमने सारी दी हुई है बिड सबमिट से रिलेटेड। आप ऊपर जाएँगे मेन्यू ऑप्शन में बिडर्स पे क्लिक करेंगे, स्टेप बाय स्टेप एक एक चीज बताएँगे, पहले रजिस्ट्रेशन कैसे होगा, डीएससी मैपिंग कैसे होगी, किस तरह से आप टेंडर में पार्टिसिपेट करेंगे, यहाँ से हेल्प ले सकते हैं। और अगर डिपार्टमेंट है तो टेंडर कैसे पब्लिश होगा, क्या opening, evaluation, award of contract कैसे होगा, वो यहाँ से आप कर सकते हैं। हम आगे डिपार्टमेंट्स के लिए भी वीडियोस लेके आएँगे जिसमें टेंडर को क्रिएट कैसे करते हैं, पब्लिश कैसे करते हैं, वो सारी चीजें हम आपको बताएँगे। तो फिलहाल आप ये रेफर कर सकते हैं, या फिर आप इमीडिएट हेल्प के लिए अगर आपको चाहिए तो हमारे नंबर्स जो कि वेबसाइट पे अवेलेबल हैं, मैं ऊपर कोशिश करूँगा कि स्क्रीन पे भी रिकॉर्डिंग्स में डाल दूँ। फिलहाल यहाँ पे आप देख सकते हैं नंबर वेबसाइट पे भी अवेलेबल है, यह है nine nine seven one seven nine seven eight zero three और वेबसाइट है हमारी W W W dot tender dash experts dot com. तो आप यहाँ पे जा सकते हैं या इमीडिएट हेल्प के लिए आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं किसी भी टाइम, किसी भी तरह का एरर आ रहा हो ई प्रोक्योरमेंट के पोर्टल पे, कोई भी प्रॉब्लम हो, कॉल कीजिए, इमीडिएट असिस्टेंस आपको मिलेगा। आज के लिए आ, मुझे उम्मीद है इतना काफ़ी है। आ, अगर ये टाइम ज़्यादा है तो आप वीडियो को आधा देख के फिर अगले दिन देख सकते हैं। इसको छोटा अगर मैं कई पार्ट्स में करता तो शायद वो सीक्वेंस नहीं बन पाता, वो सारी चीजें इस तरह से नहीं बताई जा सकती थी। मैं इसको एक दो तीन चार पार्ट करके भी इसको छोटा कर सकता था, लेकिन बेटर ये है कि आपके पास जितना टाइम है उसको देखिए, बाद में फिर वहाँ से कंटिन्यू कीजिएगा। जरूरी नहीं कि एक ही दिन में पूरा टाइम आप, आपके पास नहीं टाइम है तो ओके, आप आज पाँच मिनट देख लीजिए, फिर बाद में दस मिनट देख लीजिएगा, पंद्रह मिनट देख लीजिए, देखिए वीडियो को पूरा, क्योंकि डिटेल बहुत इंपॉर्टेंट है। बेसिक कॉन्सेप्ट जो टेंडरिंग का है कि प्रोक्योरमेंट पे या किसी भी जगह के टेंडर की बात हो, ये ऐसे ही होता है, उसके डिटेल चेक करके एलिजिबिलिटी ऐसे ही पता चलती है। बाकी का पार्टिसिपेशन करने का, अप्लाई करने का प्रोसेस अलग वेबसाइट्स पे डिफर कर सकती हैं, लेकिन ये वाली जो मैंने आपको बताई ये तो कॉमन है हर वेबसाइट्स के लिए, हर डिपार्टमेंट के लिए, हर ऑर्गेनाइजेशन के लिए। तो मुझे उम्मीद है आज का, अ, इतना इंफॉर्मेशन आपके लिए ज़रूर, अ, इंफॉर्मे-, अ, इंफॉर्मेटिव रहा होगा और आप सबको इससे बहुत हेल्प होगी। आगे किसी भी तरह की क्वेरी और क्लैरिफिकेशन हो तो आप हमें कमेंट्स में भी लिख सकते हैं, हम, हमें खुशी होगी आपको रिस्पॉन्स करने में, और हमें कॉल भी कर सकते हैं। देखिए, अ, हमारे काम ही यही है, तो कॉल किसी भी टाइम कर सकते हैं, कॉल करने में कोई हेजिटेशन वाली बात नहीं है। कॉल कीजिए, प्रॉपर आपको हेल्प मिलेगा किसी भी टाइम आपको अगर सपोर्ट की जरूरत हो। So thank you all for giving your precious time. We wish you a wonderful day ahead. Thank you. Bye bye.